हलो और वेल्कम तो इजी लर्निंग स्मार्ट लर्निंग आज के विबी डॉट नेट के इस लेक्चर पर हम हम टॉगल कंट्रूल क्या होता है यह बनाना सीखेंगे तो बहुत ही आसान दरीके से में से बनाएंगे तो मैं इसके लिए एक न्यू प्रोजेक्ट ओपन लेता हू और एक विंडोस फॉर्म यहां पर बनाएंगे विंडोस फॉर्म एप्टिकेशन इसका नाम मैंने टॉगल दे दिया है और यह हमारा फॉर्म है तो टॉगल कंट्रूल का मतलब क्या होता है कि आप चाहिए तो इसे बटन के उसायता से बना सकते हैं चेक बॉक्स में भी टॉगल करते हैं टॉगल का मतलब होता है ओन से आफ करना या ओफ से आउन करना तो मैं आपको इसे कमांड बिटन कॉंट्रोल में बना के दिखाऊंगा तो इस प्रोग्राम को समझने के लिए इस इंट्रस्टिंग बनाने के लिए मैंने कुछ आइडिया लगाया है और आप देखते जाएं कि एक ऐसे इंट्रस्टिंग मनते जाता है सबसे पहले फॉर्म का जो बैक कलर है उसे मैं ब्लैक कर दे रहा हूं जो बैकग्राउंड क या आप चाहें तो कुछ भी रख सकते हैं बट फिलहाल मैं on रख रहा हूं और यह जो on है यह इसलिए है कि जब मैं इस on पर click करूँगा तो यहां पर एक light जैसा आएगा एक bulb आएगा जो appear होने वाला है तो अभी हमने light यहां पर कोई bulb नहीं जाना आने वाले हैं हम जस्त क्या करने वाले एक picture box ले आते हैं picture box control और इस picture box control पर हम क्या करते हैं मैंने एक image रखी हुई है download करके तो मैं इसे import कर रहा हूं आपके सामने यह desktop पर है और यह bulb नाम की image है मैंने download करके रखी है जिसे मैं add कर दे रहा हूं तो actually मैं यह जो bulb है यह क्या होगा यह appear होगा जब मैं on button पर click करूँगा ओके तो हम एक toggle जैसा बना लेते हैं आपके I think कि यह इतना काफी है यह फिर आप इतना भी देंगे तो शलेगा okay so सबसे पहला काम यह कि देखे मैं इसे play करता हूं तो यह image तो हमें दिखाई दे रही है और अगर मैं इस picture box की visible property होती है इसे क्या कर दे रहा हूं false कर दे रहा हूं तो जब मैं इस button पर click करूँगा तो यह इसकी visible property कम true कर देंगे और bulb दीखने लग जाएगा यह हमारा program है और हम toggle का मतलब भी समझ लेंगे तो यह toggle control की तरह काम करने वाला है तो देखे हमें करना सिर्फ इतना है कि if button one dot text हमने इसमें text दिया हुआ है क्या on तो हम पहले चेक कर रहे हैं कि अगर इसमें on लिखा हुआ है तो यहाँ पे हम क्या कर दें पहले तो मैं आपको toggling समझा दे is equal to off कर देते हैं तो इस तना करने से सिर्फ यह हो जाएगा कि जब आप play करेंगे और इसमें click करेंगे तो देखे क्या बन गया off बन गया और off का जो O है वो मैं capital दे देता हूं और फिर यहां के else में हम चेक करते हैं else if button one.text is equal to क्या हो गया है off है यदि हमान लीजे off रहेगा तो भी हमें क्या करना है then जो button one.text है इसे हम क्या कर देते हैं इसे हम on वापस कर देंगे तो on है तो off हो जाएगा और off है तो on हो जाएगा यहां पर एक space देना है और else if के बाद में हमने यहां पर क्या लगाना है end that's it तो यह जितने भी आपके सवाल थे यह पहले हमने toggle button दो बना लिया देखे में on में click करता हूं तो यह off हो जाता है off में click करता हूं तो on हो जाता है तो यह successfully काम कर रहा है अब हमको करना यह है कि जब यह चीज on हो रही है तो जो picture box हमने ले के आया है picture box की जो visible property है इसे हम क्या कर देते है true कर देते है और similarly जब हम इसे off करते हैं तो यहां पर picture box की जो property से क्या कर देते है false कर देते है तो actually मैं जो color का effect है वो आपको दिखाई देगा है आप अभी आपकी screen black है तो जब मैं sound करूंगा तो आपको ऐसा लगए जैसे light जल रही है और जब मैं सौफ कर दूंगा तो क्या हो जाएगी light बंद हो जाएगी तो यह हमने toggle बनाने की कोशिश की और आपको button के visible property, picture box की visible property और उसकी button की मैंने text property आपको समझाने की कोशिश की अगर आपको यह lecture पसंद आया हो तो क्रिपया like button दबाए इस वीडियो को ज्याद स्यादा शेयर करें ज्यान बाटने से बढ़ता है ध्यान रखें तो क्रिपया हमारे चैनल को subscribe करने के लिए लोगों की help करें इसे ज्यादा से ज्यादा शेयर करें thank you very much next lecture में मिलते हैं combo box control पढ़ेंगे हम अगले lecture में thank you very much